हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू इंडस्ट्रियल इंड आइंजिनियरी दोस्तो आज की वीडियो में मैं सबस्टेशन के बारे में बात करूँगा इस स्लाइड के हेल्प से आपको मैं सबस्टेशन का जो भी ठीरिटकल पार्ट्स है उसको आपको क्लियर कर दूँगा एक और बयात पताना चाहूँगा दोस्तो मैं इससे पहले कि मैं एक स्विचिगेर पे अलड़ी एक वीडियो बना चुका हूँ जिसको मैं अपलोड कर जिया हूँ आप उसे जाकर देख ले सटे जब जब मैं next video बनाऊंगा सविचिगेर के बारे में तो आपका जो concept है और भी अच्छे से clear होगा जो मैं next video बनाऊंगा सविचिगेर के बारे में उसको सविचिगेर में जाकर मैं सविचिगेर को दिखाऊंगा आपको जो भी कुछ महां पर knowledge होगा आपसे share करूँगा तो अभी मैं sub-stations के बारे में आपसे बात करता हूँ दोस्तो तो sub-stations क्या होता है basically दोस्तो being electrical engineer or technicians आपको जानना बहुत important है तो जैसा कि पता होगा दोस्तो आपको sub-stations के बारे में यहाँ पर मैंने कुछ points लिखा इसके help से आपको sub-stations के बारे में बताना चाता हूँ कि sub-stations दोस्तो एक होता है वो मारा electrical generation का part होता है या transmission का बोल सकते हैं या distribution system इन तीनों system का जो होता है दोस्तो sub-stations एक part होता है जो की बहुत ही vital role play करता है sub-stations जो होता है दोस्तो उसमें हमारा voltage level आपका कम से ज्यादा या ज्यादा से कम होता है with the help of transformer transformer जैसे आपको पता होगा sub-stations लोग जो यूज़ करते हैं वो step-up और step-down step-up के help से हम voltage को बढ़ा सकते हैं और step-down के help से हम voltage को कमा सकते हैं कम कर सकते हैं याज पर आपका requirement तो यह भी एक sub-stations के अंदर में perform यह होता है role next बोलता है दोस्तो जो हमारा generating station होता है और consumer उसके बीच में भी हमारा sub-stations होता है अब भी ऐसा आस-पास देखते होंगे दोस्तो जहां पे suppose कि कि किसी power plant में पावर जनेरेट हो रहा है वहां से MSDS को जाता है MSDS के बाद एक और जो भी distribution sub-stations होगा वहाँ होगा उसके बाद जो यूजर इंड है वहाँ पे जाता है तो यह जो है sub-stations उसके बीच में power generating station और consumer के इंड के बीच में भी sub-stations रहता है नेक्स्ट जो दोस्तो बोल रहा है कि sub-stations जो हमारा दोस्तो interconnections प्रोवाइड करता है transmission circuit और distribution circuit के बीच जो हमार different level का voltage होता है whether हो आपका 6.6 हो 11 के भी हो 33 के भी हो या more than 33 के भी हो next number point जो बोलता है दोस्तो कि sub-stations is connected in the electrical network through an over line अब sub-stations में देखते होंगे दोस्तों कि overhead transmission line होता है उसका connection sub-stations के hoop में होता है दोस्तों यह हो गया दोस्तों कुछ basic sub-stations के बारे में next slide को देखते हैं next है दोस्तों classification of substations जैसा कि classification में हमको दो तरह कर classified किया है इसको sub-stations को जो सबसे पहला है वो AIS है AIS means air insulated sub-stations and second one is GIS gas insulated sub-stations AIS मतलब होता है दोस्तों जो आप normally देखने को जादा मिलता होगा AIS जो open environment होता है तो जो इसका point बूल रहा है कि AIS जो होता है दोस्तों उसका terminal जो होता है arrangement जो होता है जिसको हो हिटलाइज करते है आजे primary equipment जिसका terminal हमारा हवा में आप देखेंगे तो ओपन एडिया में रहाएगा next number point बोल रहा है दोस्तों कि जो इसका terminal होता है तो वो हमारा large clearance provide करता है आपका terminal और अर्थ के बीच और जो हमारा phase का terminal है उसके बीच next point बोल रहा है दोस्तों कि इस तरह के जितने भी हमारा substations होते हैं वो देखेंगे तो जाता से जाता एडिया को cover करता है और यह हमारा substations AIS जो air insulator substations है उसमें होता है next slide हम देखते हैं gas insulator substation के बारे में gas insulator substations जो दोस्तों होता है वो हो high voltage substations होता है जिसमें हम आप देखेंगे तो एक sealed environment होता है sealed environment, AIS के case में क्या होता है, एक open environment होता है, और इसमें sealed environment होता है, it means आप किसी enclosed environment के अंदर में होगा, ये जो होता है दोस्तों, GIS के case में एक gas होता है, जिसको बोलते है, SF6, जिसका full name है sulfur hexafluoride, जिसको हम लोग use करते हैं, phase और phase को, और phase और earth को clearance देने के लिए, तो ये question भी दोस्तों आ सकता है, कि कौन सा gas use करते हैं, next जो बोल रहा है, कि इस तरके जितने भी substations होते हैं, वो हमारा बड़े-बड़े सहर में होते हैं, क्योंकि ये जो substations है, हमारा बड़े-बड़े सहर में होता है, क्योंकि युद्ध बशित करता है इसलिए इसको कम से कम को पाई इसलिए और सब्सक्राइब region देखते हैं दोस्तो इस figure के help से आप समाझ सकते हैं AIS और GIS के बारे में कि फाला नांबर जो दिख रहा दिसको यह देख सकते हैं और सयह ऊपन इंवार्मेंट है से क्लोज इंवार्मेंट में इसमें जो हो गया से क्यांद वाला में तो जैसे जब आप सब्स्टेशनमें जाएंगे तो उसके अंदर में आपको सब्स्टेशनमें स्विचिगेर एंबिलेगा सुचिएर का भी डिफ्रेंट-डिफ्रेंट जो भी लाइटिंग से आपका सबस्टेशन को मतलब कुछ भी एफेक्ट होगा उससे आपको बचाने के लिए लाइटिंग अरेश्टर लगा जाता है यह हो गया दोस्तों components of substations next slide में बात करता है दोस्तों कि जो substations है वो हमारा तीन components से मिलके बना हुआ है जैसे पहला है प्राइमरी प्राइमरी में बोलता है दोस्तों कि इसमें जो हमारा जितने भी equipment होते हैं वो हमारा service मतलब जो होता है nominal voltage पर प्रोफाइड करता है secondary में क्या होता है दोस्तों जितने भी इसमें equipment होते हैं जैसे control equipment protection measuring and monitoring equipment और auxiliary power supply में जो हम auxiliary purpose उच करते हैं जैसे हमारा हो गया AC DC supply जो आप control supply उच कर सकते हैं जो भी आपका protection के लिए जो supply कोई भी जैसर रिले हो गया उसको आप supply जैता उसको हो गया control measurement monitoring and equipment to operate तो यह सब हो गया next types of substations तो substations दो तरह के होते हैं एक transmission substations और element distribution substation अब इसको समझसेदें से स्भावर जो हता है generating rah एट supporting a station generating station जो होता है दूस्तों यह जैसा मुझे पता है दूस्तों हमारे हमारे हम जैसा मुझे पता है दूस्तों जो हमारे यहां पावर्प्लाइट वे जिनेरेट करता हूँ 6.6 से भी करता है फर्दर उसको स्विच्याइड MSDS के हेल्प से स्विच्याइट करता है उसके बाद फिर आपको लो करके युजरेंड में दिया जाता है पहला नमबर पॉइंट यहीं बोल रहा है नेक्ट सेकेंड नमबर पॉइंट बोलता है दोस्तों कि जो वोल्टेज लेबल है आप उसको इंक्रीज कीजिए ट्रांस्मिशन करने के लि ओक रहता है जाएगा जाएगा पर क्योंकि इसमें चो लॉसे अभी होता है दोस्तों इसके कारणी है हमारा क्या लाता नेक्स है देशिट्रिभीूशन सब इस्टेमिशन में जो पॉइंट बोल लिए दोस्तों पावर विच आइप हाई वोल्टेज इस नोट सूटेबल फ बीच में सबस्टेशन प्रवाइड के जाता है जिसको हमें मतलब स्टेप डाउन करके यूजरेंड में दिया जाता है नेक्स जो पॉइंट गोलगा दोस्तो कि step down the voltage level to the suitable for distribution जैसे जो हमारा जो हम लोग यूज करते हैं यूजर जो वेदर हो कंजूमर हो या इंडस्ट्रियल हो दोमेस्टिक परपस से करते हो या इंडस्ट्रियल परपस से तो जो हम लोग maximum जो वोल्टेज यूज करते हैं दोस्त हमने एक एक जांपल मैंने आपको बता रहा हूं एक 33 के भी क्या आपका जो है वोल्टेज आप लेंगे उसे और 35 एंड़ेंगे जिससे आपका step down करके 11 के लिका लेंगे तो 11 के भी के से और 11 के वी से नीचे के जितने वोल्टेज उस पे आप कोई भी अपने मोटर या जो भी आपके पास equipment से उसको operate कर सकते हैं तो maximum जो इंडेस्ट्री में यूज होता है दोस्तों 11 के भी voltage किसी भी मसीन या मोटर को operate करने के लिए कि दो कंजूमर में भी domestic और industrial जो कंजूमर हो हो सकता है दोस्तों domestic है या इंडेस्ट्रियल परपस यूज कर रहा है कि नेक्स्ट में बात करते हैं दोस्तों substations layout यह जो दोस्तों देख रहाए आप substations layout है एक पहला वाला जो फिगर देख रहे हैं सिंगल बस बार लियाओट है दूसरा वाला जो है डबल बस बार में कोई difference नहीं आप देख सकते हैं बस दो बस बार का changes आगे हैं सेकेंड बाल में बार में मेंजर difference है क्यों लगा जाता है सिंगल बस बार जो basically होता है दूस्तों वह स्मॉल सबस्टेसेसं में लगा जाता है जो छोटे-चोटे सबस्टेसंस होते हैं क्यों लगा जाता है क्यों कि वहां जो continuous supply हमारा होता है कंजूमर को क्रीटिकल नहीं होता है अगर माल सिंपल और इकनोमिकल भी होता है डबल बस बार की केस में किया जा दोस्तों तो यह हमारा बड़े-बड़े सबस्टेशन्स में लगा जाता है यह हमारा जो सिस्टम होता है यह मतलों इसलिए लगा जाता है डबल बस बार किसुरेट हमारा जो इंटरप्शन है हमारा सप्लाइ में वो किसी भी तरह का नहीं हो इसलिए हम लोग डबल बसबार को यूज करते हैं तो यह एक मेजर डिफरेंस हो दोनों में यह रहा हमारा दोस्तों आज का आपका सबस्टेशन के बारे में वीडियो जो आपका कॉंसेप्ट अल्मोस्ट किलियर हो गया होगा इसके अलावा भ लोग आज बाते करेंगे आपसे नौलेज शेयर करेंगे दोस्तों तो अच्छा लगा वीडियो दोस्तों तो लाइक से सब्सक्राइब जरू करें थैंक्यू सो मज़ दस्तों